नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको नखताना तालुका के नेत्रा में एक वांडिया गाम में आया हूँ रायडे का खेद दिखाने जो आप देख सकते हैं इसमें रायडे के खेद में हूँ और यह आप देखिए यह बहुत ही सांदार रायड अभी आपको दिखे रहा है जो यह Oasis Limited कंपणी सावनदामदवाद गुजरात कंपणी का यह रायडा है और मैं आपको दिखाता हूँ उस रायडे का नाम आप पेचान सकते हैं यह है रायडा संजीवनी 557 कंपणी का संजीवनी 557 रायडा है और यह बहुत ही सांधार रायडा है जिसकी शांदार भाई का है बहुत ही अच्छान उन्हें देखवाल किया हुआ है और आप देख सकते हैं फूट जबर्दस्थ है और अभी आपके जो सामने है आप फूट की बात जो रही आप देख सकते हैं इस तरकी की फूट है इसके अंदर डालियां बहुत ज्यादा है फ्रांसेज यह पूरा रा और दो मेहने के बाद यह रायडा कैसा होगा आप देख सकते हैं यह पूरे पंचाउन दियोस का रायडा है 55 डेज अभी दो मेहना भी उप्रा नहीं हुआ है इसको और इन्होंने अपनी पूरी बाड़ी में 30 एकड में लगाए हुआ है यह रायडा सम्जूनी 577 यह इनकी कि फूरी बाड़ी है कि दोस्तों कर आप भी इस तरह की बढ़ियां खेती करना चाहते हैं अच्छी उत्पादन लेना चाहते हैं तो आप निशीत रूप से इस टाइब की बरायाइटी का चैन कीजिए और अच्छा उत्पादन लिजिए कम से कम खर्च में और मातर पंचा आइब डेच में यह रड़ा ऐसा दिख रहा है जो हम आज आपको दिखा पा रहे हैं और जी स्विक खिरुद भाई का है उसका नाम है हुसेन भाई रायमा वांडिया गाम तालक नकता नाजी लोकच भूज गुजरात राज्व में आप देख सकते हैं बहुत ही सांधार ब कि उसका उपयोग अमने इनको करवाया है और सिस गोल्ड का ये फाइदा इनको दिख रहा है जैसा कि आप और हम आपको दिखा पा रहे हैं अभी 55 दिन करा रहा है और नीचे जुकना भी चालू होगा आप देख सकते हैं तो दोस्तों इस तरह की खेती के लिए अंदार उत पादन लेजिए मातर 55 देज 55 दिन कि अब दो मिना भी पुरा नहींगा है आप देख सकते हैं इसे फली कितना पास पास से लगना चालू हो जाती है और कितनी लंबी लभी फलीयां लगी है आप इसको बड़े आसानी से देख सकते हैं यह इसका फली का और बहुत ही संदार कर आड़ा है दोस्तों आप बिल्कुल किजिए ऐसी वार्याटी को स्ट्यूज किजिए ओसी स्लिम्चेट कंपनी की संजीवनी 507 557 बहुत ही संदार दोस्तों और इस तरह की अन्य कृसी से समंदित रोचक जानकारियों के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्र और दोस्तों आप अगर इसकी हाइट की बात करें तो मेरी हाइट से भी यह काफी लंबी है कि अब बहुत ही जानदार वराइटी तो फैनली धन्यवाद में तो देखने के लिए